समस्तिपूर जिले के दर्सिंग सराय में नाला निर्मान को लेकर पुलीस और ग्रामीनों के बीच हुई जड़त में पुलीस समेट कई लोग घायल हो गये और मंडल पदाधिकारी ग्यानेंद कुमार ने बताया कि दर्सिंग सराय नगर पंचात के वार्ट संक्या 13 के बेलपना टोला में जल निकासी के लिए नाला निर्मान कराया जा रहा था और इसी कारण ग्रामीनों ने इस नाला निर्मान का बिरोत करना शुरू कर दिया उन्होंने बताया कि मौके पर पहुची पुलिस और प्रसासनी कदिकारी को देखते हैं ग्रामीनों ने रोडे बाजी करनी शुरू कर दी इतना ही नहीं उग्र ग्रामीनों को नियंतित करने के लिए पुलिस ने बल परयोग किया और निर्मान कारे में बादा पहुचा रह लोगों को खड़े दिया आपको बता दे कि पुलिस ने इस मामले में एक ब्रेक्ति को गिरफतार भी कर लिया है किते नाति की गई थी एक आरेस्टिंग हुई है काम पुल हो चुका है इसमें कहीं कोई दिकत नहीं है नाला का पानी कमराइन नदी से होते हुए पुर्व से ही बलान नदी में गिरती है वही तक जानी है उस अस्थानी लोग को गुमराह करके इस तरह का महल किया गया था अब सांधी पूल है कोई दिकत नहीं है समस्ती पूल ब्यूरो के साथ अनुशु भार्दु आज की रिपोर्ट एटियन लाइफ इंडिया